मैं अर्जुनलाल मीना जो लोगसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं वीदी द्वारा अस्तापित भारत के सविदान के परती सची शर्दाव और निष्टा रखोंगा लोगसभा चुनाव देश का चुनाव पार्टी संगठन और गडबंदन के बनने बिगरने का खेल शुरू हो गया है लेकिन सवाल ये है कि जुन्हें आपने पांस साल तक सांसत बनाया है उन्होंने आपके लिए कितना काम किया है क्या किये हुए वादे पूरे किये है हम वो होगी उदैपुर से विजेपी के सांसत अर्जुनलाल मीना की अर्जुनलाल मीना वसंध्रा राज्रे के करीबी माने जो आते हैं सरकारी नौकरी से वियारस लेकर अर्जुनलाल मीना ने आदिवासी नेता की तौर पर पहचान बनाई लंबे समय से राज़नीती में सक्रिय अरजुनलालमीना 2003 में पहली बार सलुमवर से विधायक बने अरजुनलालमीना किसान परिवार से आते हैं पढ़ाई छोडने के 24 साल बाद उन्होंने एललबी की ड्रिगरी हांसिल की इसके बाद 2014 में वो पहली बार सांसत बने इसके बाद 2019 के आम चुनावों में भी अरजु की तस्वीर वाइरल होती है खास बात ये है कि 2019 में इनकी एक पत्नी ने सलुमवर से पाफ़वत का चुनाव लड़ा लेकिन वो चुनाव हार गई अब ये तो हो गई अरजुनलालमीना के सियासी सफर और व्यक्तिगत जीवन की बात लेकर एक सांसत के तौर पर अरजुनल मीना के उपस्ति थी 83 प्रतिशत रही अरजुनल मीना ने संसत में कई भैसों में हिस्सा लिया इनमें उदैपूर सलुमबर बासवाडा स्टेट हाइवे नंबर 36 को नेशनल हाइवे खोशित कर फोल लेन में बदलने की मांग राजिस्तान में रीट पेपर में गडबड़ी और उदैपूर में पिछोला ज्वील परवने बदीपाल डैम की मरमत सहित कई भैसों में हिस्सा लिया मीना ने सत्वी लोगसभा के अपने कारेकाल में 255 सवाल पूछे इनमें एनेच 48 पर एलिवेटर डोड के संबन में राजिस्तान में परियतन को बढ़ावा देने के लिए धनराश्टी का एलोकेशन यानि आवंटन ब्रोडगेज रेल लाइन यानि रेलवे की छोटी सिटी जनजातिय छेत्रों के बिरिजगार युवाव से जुड़े सवाल किये तो अब अरजुलनाल मीना को मिली सांसद निधी की भी बात कर लेते हैं सांखे की एवं कारेक्रम, कार्यानिवन, मंत्रौाले की वेबसाइट पर मिले डीटा के मताबिक उन्हें सांसद निधी बाकी है, तो अब ये तो हो गई आकडो की बात, लेकिन उदैपुर सांसद अरजुलनाल मीना का अपने रिपूर्ट कार्ड को लेकर क्या कुछ कहना है, कितना अब तक उन्होंने अपने लोगसबाद छेत्र के लिए एक काम किया है, वो भी सुन लीजे. अब तो ये बड़ा मुद्दा था, इसको हमने हाथ में लिया और मान्यम परदान मंत्री जी से मिले, रेल मंत्री जी से मिले, तो हमें ये सोगात प्राप्त होई है, आमान परिवर्थन का काम पूरा हो चुका है, रेल लाइन प्रारम हो चुकी है, एक नि अनेक रेल गाड है, हाईवे में बहुत बड़ा काम हो है, और तीसरा इने चाहिका उदेपूर से जारोल प्लास है, फिप्टी एटी, चूथा नंबर का जो आदिवासी भालक भालिकाओ को शिक्षा में बढ़ावा देने के लिए, तो मेरे राजस्थान में 12 खोले गए, जिसमें से मेरे अ हमारे से एक लिए मॉडल डेजिदेंस जो नवदही के तरज पे खुले हुए, और क्या बताना जाएंगे, यह है, इसके अलावा हमने सुपर स्पेसिलेटी खोला, होस्पिटल को आपके साथ है, यह अपने यह साई का होस्पिटल सो करोड का, जहां कोवीड के ताइम में हुआ है तो सो करोड का होस्पिटल यह भी बहुत बड़ा हम हमारा हुआ है, इसलिए इसलिए अन्यक उदारन है, अपने पास्पोर्ट सेवा के अंदर हो, स्मार्ट सीटी हो, यह ती भारस्य नावदी लग दी है. तोर पर अर्जुनलाल मीना कई मैत्मुन कामों को करवाने का दावा कर रही है लेकिन कुछ काम ऐसे भी है जुने नहीं करवा पाने का उन्हें अफसोस भी है मैं चाहता था कि इंटरनेशनल हवाएड़ा बन जाए उसके लिए हम बराबार प्रयास करें काम चल रहा है काम चालू हो किया लेकिन हमारे टाई में चालो नहीं हो पाए और तूसरा में चाहता था कि यहां के अधिक से अधिक लोगों को रोजगार सरकारी नोक्रियों में ब युवा है या दूसरा युवा है उसको अभी तक रोजगार नहीं मिला है और लाखों की संख्या में युवा अभी दस हजार के नोक्री के लिए गूम रहे हैं बड़ा अफसोस है कि युवाओं को हम वैसे तो प्रहानमत्री मोजी जी ने बहुत सारी मुद्रा योजना न पड़ेगा अर्जनल मीना दो बार उदैपूर के सांसद रह चुके हैं तीसरी बार चुनाब लड़ने पर उन्होंने कहा कि हर आदमी चाहता है चुनाब लड़ना ये कौन नहीं चाहेगा देखिए चुनाब तो पार्टी जैसा निर्देश देगी पार्टी के आदेश प अब अर्जनल मीना तो जनता के बीच 100% खरा उतरने की बात कह रहे हैं लेकिन उनकी बातों में कितनी सच्चाई है वो आप हमें बताइए साथ ही उदैपूर के सांसद के तौर पर आप अर्जनल मीना को 10 में से कितने नंबर देंगे आप उदैपूर में कहा के रहने वाले हैं वो भी हमें बता सकते हैं तब अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी एक और सांसा तो उनके रिपोर्ट कार्ट के साथ देखते रहे हैं राजस्तान तक शुक्रिया झार हैं चितने जाओ कितने लाजस्तान वाले टानके रहे हैं